सिवनी से शर्मसार करने वाली तस्वीर सामने आई है जहां सडक के अभाव में ग्रामीरी मरीजों को खाट पर लिटा कर अस्पताल ले जा रहे हैं आजादी के एतने सालों बाद भी ग्रामीरी इलाकों में मूल भूत सुविधाय नहोना यह दिखाता है कि विकास के सभी दावे खोखले हैं चुनाव आते ही नेताओं के दावे और वादे शुरू हो जाते हैं लेकिन चुनाख खत्म होते ही विधायक और मंत्री बनकर नेता गद्धी पर बैठ जाते हैं और जन्ता अपनी उनी समस्याओं को लेकर नेताओं से गुहार लगाती रह जाती है ये हैं लखनदौन विधान सभा के ग्राम पंचायज बातन के सत्वरा गाउं का नजारा जहां ग्रामीन इलाखों में स्वास्थ सुविधा के साथ ही परिवहन भी लचर हालत में है गाउं तक सड़क मारगना होने के कारण एक बिमार महिला को खाट पर अस्पताल ले जाया गया है इस घटना में सड़क विवस्था के साथ लखना दौन विधान सभा में स्वास्थ सुविधाओं की भी पोल खोल कर रगती है यह पहला मोगा नहीं है जब इस तरहां के घटना सामने आई है इससे पहले भी ऐसी तस्वीरे रिवा सत्ना और बहुत सी जगाहों से द देना देना लखनादौन के कई गाओं में सड़क परिवहन के हालात काफी खराब हैं यहां गाओं को जिले के प्रवक इलाकों से जोड़ने वाली सड़क काफी जरजर हालत में नजर आती है अज़ बनी हुए है यह हम डले है बहुत पिछड़े है यहां सासन पर सासन अभी तक कोई व्यकास की इस्तिती नई बनी है भूखंड में डले है हम लोग और यहां के जनपिरती निदी कहने का मतलब कोई आके देखती नहीं नहीं यह यह सतर सालों के बाद कोई रोड के इस्तिती आप देखा ही रहा है यहां बैलगाली जाने के लिए आने के लिए मरेज यह भी भी वह बाई महिला जिसकी सीरियस तबियत खराब थी वोसको डाक्टर के यहां ले जाना था हो भी बहुत गंभीर इस्तिती नहीं अशकती है य यहां कोई आने जाने के लिए पेडल तक बहुत मुश्किल पड़ रहा है तो कहां की अम्बूलेंज से आएंगी यहां सासन की रबिंदरनाथ तगो उनिवर्सिटी फॉर्मली ओन ने इस आइस एक यूनिवर्सिटी तगो बाई प्रियों से शांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पिढ़ों से नकसलवादियों के गढ़ता जोपृदी से मेहलों तक थेलों से मेलों तक पक्दंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूट मीती तक दखन नियू आपके हत्रों आप देख रहे हैं दखन नियू